हाई एवरिवान, वेलकम बैक टो मैं चैनल, प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए आज की वीडियो में मैं आपको कुछ लिब बाम्स दिखाऊंगी और इनके बारे में बताऊंगी कि ये किस तरह की हैं और इनको अनपैक भी करके दिखाऊंगी, प्लास दिखाऊंगी कि ये अंदर से कैसे दिखते हैं तो वन बाई वन में आपको दिखाती हूँ, जो सबसे पहला मेरे पास है वो है शुगर पॉप का जीरो टू चैरी और ये जो है पैकिंग इसकी कुछ इस तरह की अपियरंस में है कलर्ड पैकिंग है काफी और पिंक कलर का इसका जो है आउटर इस प्लास्टिक का बनावा जो होता है वो है और प्लास इस पे पीछे जो है वो सारी इंफोर्मेशन दी हुई है इसकी इसकी manufacturing और इसकी expiry mentioned है और इसका MRP है rupees 149 का और यह जो है like nourishment provide करता है lip balm आपके lips को soft बनाता है supple बनाता है और आप इसकी जो है बस thin layer आपका apply करनी होती है अपने lips के ऊपर and it keeps your lips moisturized तो मैं अंदर से अब आपको इसको खोल के दिखाती हूँ कि यह किस तरह का है यह इस तरह की packing में है packing काफी मुझे अच्छी सी लग रही है pink से color किये attractive सी है और नीचे इसके लिखावा है इसका like number लिखावा है and shade लिखावा है जिस shade का यह निकलेगा that is 02 है cherry है प्लस इनों ने यहां पर भी mention कर दिया 02 cherry तो काफी अच्छी सी packing लग रही है मुझे इसकी and yes यह बिल्कुल एक तम उसी तरह का है जिसे एक cherry का color होता है red color का यह tinted lip balm है तो यह बिल्कुल एक reddish सा tint दे रहा है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और इसकी जो fragrance है वह भी प्राय कर सकते हैं मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यह बिल्कुल और लगाने पर heavy भी फील नहीं हो रहा है यहां पर sticky भी नहीं है तो it's good very good तो आप इसको बिल्कुल try out कर सकते हैं शुगर पॉप के lip balm को फिर जो next है वो है this my glam का superfoods का color pop lip balm जो की watermelon में है और यह जो है वो 12 hours का moisturized soft lips आपको देता है and plus जो है इसमें है fp f20 और इसकी जो manufacturing और expiry वो पीछे दी हुई है इसका MRP 160 है और सब इसकी detailing mentioned है ingredients भी बहुत clearly यहां पर दिये हुए है और इसका जो net weight है वो है 4.6 gram का यह paraben free है alcohol free है gluten free है और इसमें जो shade है वो है watermelon even इनोंने यहां पर भी mention कर रखा है कि watermelon shade में है और यह यहां पर भी mentioned है like watermelon में है तो अब मैं आपको इसको भी unpack करके दिखाती हूं काफी attractive सी packing है इसकी भी अच्छा दिख रहा है मुझे यह भी काफी see it look like this बड़ा tiny सा और प्यारा सा है और इसके भी नीचे जो है लिखावा है बहुत चोटा चोटा लिखावा है but and this is looking very cute अब मैं आपको दिखाती हूं कि यह किस तरह का है इसकी क्याप से open हो गई है यह भी red color का है because watermelon shade में है यह भी काफी अच्छा लग रहा है मझको अब इसका मैं दिखाती हूं यह तो काफी like pigmented लगा और बहुत अच्छा दिख रहा है यह बहुत सुन्दर है मैं बहुत ज़्यादा रही हूं कि मैंने इसको पर्चेस किया और इसकी भी fragrance जो है माइल सी है अच्छी है तो आप इसको भी बिल्कुल like try कर सकते हो and especially those who don't want to wear any lip color वो तो बिल्कुल इसको पर्चेस कर सकते हैं क्योंकि यह काफी tinted है और अच्छा सुन्दर सा color इसने दिया है यह है watermelon shade यह आप इसको पर्चेस करेंगे तो बिल्कुल इस तरह का shade यह आपको आएगा लगाने के लिए तो यह बहुत सुन्दर मुझे लगा है आप इसको बिल्कुल पर्चेस कर सकते हो फिर जो next है वो है निविया का यह है berry shine यह आपको 24 hours का melting moisture प्रवाइड करता है natural oil से बनावा है यह बहुत time से market में आ रहा है यह तो थोड़े से like नए है sugar pop और यह जो वाला मैं आपको दिखाया है माई glam का यह दोनों नए है बट निविया का तो like मैं बहुत बार पहले भी यूज कर चुकी हूँ इसके different like cherry shine है इसका एक आता है rose वाला and different और भी आते हैं आप उसमें से भी choose कर सकते मैंने यहाँ पे berry shine वाला लिया है इसका जो प्राइज है वो है रुपीज 199 का इसकी भी MRP इसकी expiry पीछे दी हुई है और यह भी बहुत अच्छा lip balm है बिलकुल भी like जो है वो harsh नहीं है बहुत जादा lips को moisturize रखता है प्लस देखते हैं कि यह अब किस तरह का है पैकिंग इसकी काफी like tightly की वी है इनोने अब देखते हैं कि किस तरह की पैकिंग इसकी हुई है कि यह तो मेरे से like खुल भी नहीं रही है इतने अच्छे से इनोने पैक करके दिया इसको थोड़ी सी पैकिंग मुझे लगी like easy to open तो नहीं है यह इस तरह से खुलता है वहां से and इस तरह से हम निकाल लेंगे पैकिंग इनोने काफी इसकी जो है वह इस तरह की करक्खी है कि it's not easy to open see निकल ही नहीं रहा है अब आ गया निकल के बाहर तो यह है हमारा third lip balm जो की है निव्या का berry shine और यह भी काफी सुन्दा सा color है maroon है तीनों जो है वह tinted है और maroon shade है यह वाला यह भी काफी सुन्दर color दे रहा है देखिए तो आप यह tinted lip balm लेना चाहते हैं तो इन तीनों में से कोई भी choose कर सकते हैं like तीनों के ही color प्यारे है बट मुझे personally जो है वह my glam का बहुत अच्छा आ रहा है लगने के बाद दिख रहा है यह और प्लस यह निव्या का जो berry shine है वो भी काफी सुन्दर लग रहा है यह दी बहुत हलका सा tint चाहिए तो यू केन गो फर दिस वन जो की sugar pop है तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी helpful रहेगी when you are going to purchase this tinted lip balm तो मिलती हूं मैं आपसे next video में और प्लीज मेरी चैनल को subscribe कर लीजिए और वीडियो को like और share कीजिएगा तब तक के लिए bye everyone take care all of you